मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम आपका सेकंड क्लास का इंग्लिश का न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, लेसन 14 Aunt Polly. इस चैप्टर का नाम क्या है? Aunt Polly. अब आप फोटो में देखें तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर एक लेडी है जो कि Aunt Polly हैं और एक बच्चा है जिसको वो देख रही हैं। चलिए अब हम चैप्टर रीड आउट करते हैं। व्हाट्स द मैटर टॉम? अब जो इस पिक्चर में ये लड़का बैठा है वो कौन है? टॉम है। ठीक है, तो Aunt Polly जो है उससे पूछ रही हैं क्या बात है Tom. Aunt Polly asked in a trembling voice, और वो बहुत ही आराम से बहुत ही प्यार से उससे पूछ रही हैं Aunt Polly क्या बात है टॉम। ओह Aunt Polly, और वो क्या कहता है? ओ Aunt Polly what the matter boy. Aunt Polly फिर से उससे पूछ रही हैं क्या बात है बेटा। Repeat Aunt Polly. Oh aunty it's my toe, और वो कहता है कि आंटी ये मेरे टो, टो क्या होता है? पैर की जो उंगलियां होती हैं उनकी बात हो रही है। तो वो पैर का अंगूठा आगे करते हुए कहता है it's my toe, it's poisonous, मतलब कि इसमें कुछ दिक्कत है, उसको कोई दर्द है। पॉइजनस्ड लेट मी सी, पॉइजनस चलो मैं देखती हूँ। Aunt Polly put her glasses on, और Aunt Polly जो है अपने चश्मे को लगाती हैं। एंड एग्जामिन्ड, एग्जामिन्ड मतलब उसको देखना, अच्छे से वो उस जगह को देख रही हैं। टॉम्स टो, और वो टॉम के टोज को जो है, जो वो अंगूठा उसने कहा है उस टो को देखती है। देन she sat down, और वो नीचे बैठ जाती है। ऑन अ चेयर, किस पर? चेयर पे बैठ जाती हैं। She began to laugh and cry both together. अब यहाँ पे लाफ एंड क्राई दोनों जो है एक साथ कैसे है? Aunt Polly तो हंस रही हैं और जो टॉम है वो रो रहा है, तो ये इसीलिए यहाँ पर लाफ एंड क्राई टुगेदर बोला गया है कि उसकी टो को देखकर Aunt Polly को तो हंसी आ रही है और वो जो टॉम है वो दर्द के मारे, दर्द के कारण जो है वो रो रहा है। There's nothing wrong with your toe, और Aunt Polly फिर क्या कहती हैं? She said, उन्होंने कहा कि यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं है आपकी टो के साथ, सब कुछ सही है। गेट आउट ऑफ बेड, अब चलो बेड से उतरो। गेट रेडी फॉर स्कूल, और स्कूल के लिए तैयार हो जाओ। टॉम्स ग्रॉन स्टॉप्ड, और जो टॉम है वो कराना बंद कर देता है। Then he said it's my tooth as well. और उसके बाद वो क्या कहता है? वो कहता है कि अब जो है मेरा दांत भी जो है वो दर्द हो रहा है, मेरे दांत में भी दर्द है। Your tooth what's the, और वो पूछती हैं तुम्हारा दांत अब क्या मैटर विद your tooth, अब क्या हुआ, अब तुम्हारे दांत के साथ क्या हुआ? पहले उसने अपनी टो की बात की, अब वो अपने दांत के लिए बोलने लगा। क्वेश्चन Aunt Polly, और Aunt Polly जो है उससे पूछती हैं। आज हम इस चैप्टर को इतना ही करेंगे। इसके साथ मैं आपको डिक्टेशन वर्ड्स भेज रही हूँ जिसको आपने neat and clean note down करना है। तो देखिए फर्स्ट एग्जामिन्ड, एग्जामिन्ड मतलब देखना, ट्रिम्बलिंग, ट्रिम्बलिंग मतलब धीरे से, बहुत आराम से, रिपीटेड, रिपीटेड मतलब दोहराना, ग्रॉन दर्द से कराहना, ओबेड मतलब कि आज्ञा को मानना, फेच, लम्प, पॉइजनिस्ट, ये आपके वर्ड्स हैं जिनको आपने अपनी कॉपी में neat and clean note down करना है और लर्न भी करना है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.